तो यह है अग्री कमोडिटी का अफग्रेट आपके सामने अचली अब एक्सपर्ट को भी शामिल करेंगे और हमारे साथ तीनों ही एक्सपर्ट मौजूद हैं जतिन त्रिवेदी जुड़ चुके हैं हमारे साथ LKP सिक्यूरिटी से विरेश हीरेमत भी जुड़ चुके हैं फिनलिट कंसल्टिंग से और इसके अलावा भाविक पटेल भी हमारे साथ मौजूद हैं ट्रेड बूल्स सिक्यूरिटी से आप तीनों का ही भौबा स्वागत है शो पर सबसे पहले तो कच्छे तेल पर एक बार नज़र डालते हैं वहाँ पर हम आप सभी का व्यू भी ले है और जब यह फैसला आया उसका इंपैक्ट हमने डॉलर में भी देखा और फिर कच्छे तेल में भी इसका असर दिखा और करीब एक से सवापरसंट की वीकनेस कच्छे तेल में दिखाए दे रही है डव्यू टी आए क्रूट 69 डॉलर के नीचे है MCS क्रूट 5700 के नीचे इस वक्त कारोबार कर रहा है यहां पर थोड़ा व्यू लेना होगा जतिन आप से समझना चाहेंगे कच्छी तेल में अभी क्या करें क्या यहां से और वीकनेस आपको दिखाए दे रही है यह देखें मौजूद अपडेट तो यहां रहे है कि 5700 के भी नीचे MCX कूरूड आ चुका है तो बिक्वाली हावी है यहां पर के यहां से और करेक्शन देख रहे हैं यह देखें यह मार्केट जो है ना एक बहुत वोलाटाइल बड़े रेंज के अंदर है जहां पर 6100-6200 इक स्टिफ बैरियर है फूर के लिए यह पिछले दो मैने से यही दौर चब रह है तो अब हम जो हैं दीरे-दीरे सपोर्ट की तरफ बढ़ रहे हैं तो यहां पर शॉर्ट करने के एडवाईज वह पोड़ी सी साइडवेस हो जाएगी एक सपोर्ट के पास फिर से हम प्राइज को जाते हुए देख रहे हैं और पिछले दो महिने से यह हो रहे हैं कि जब जो डिमांड है तो वहां से बाइंग मोमेंटम दिखता है चाइनीज डेटा एकनोमिक खुड़ा सब पॉजिटिवेटी आ जाते हैं जिससे डिमांड को ले करके सपोर्ट मिल जाते हैं उसी तरफ अगर हम जभी भी 6,000-6,100 के पास आते हैं तो फूर्ट के नेगेटिव से प्रेशर जो बनना चुरू हो जाता है तो इस रेंज के अंदर बड़े रेंज के अंदर ही ट्रेट करते हुए देखने मिल रहा है दो महीने से तो इसके विपरित मैं अभी कुछ नहीं देख रहा हूं क्यूंकि दोनों तरफ की न्यूज जो है वह आ जाती है अब जिस तर पर 555 सपोर्ट है और 6106,000 दोनों तरफ के आसपास मिलते हैं तब मेरी बाइंग के सला रहेगी क्यूंकि कोई ना कोई पॉजिटिव ट्रिगर जरूर आ जाएगा सामने मार्केट में और फर्स जूलैसे जैसे हम देखेंगे कि साओधी के तरफ से जो है वह एक मिलियन डा करना चाहते हैं उनके लिए बाइंग ऑन डिप्स की ओपरचिनिटी रहेगी और फिटी पाइंग ओपरचिनिटी दिखाई दे रही है फिलाल लेकिन अभी ओवरॉल ट्रेंड जो है वो थोड़ा नेगेटिव ही है तो यहां से गिरावट और गहरा सकती है जतन जो भी ही नजर आ रहे हैं जिसके वज़े से डॉलर एक सेफ हैविंग की तौर पर देखा जा रहा है लेकिन महंगाई तो जल्द कंट्रोल में आने की बात हो नहीं रही है और अभी उनका कहना है कि ड्रेट रिवर्सल तो बहुत दूद की बात है पहले इसको टागेट तक लेकर इसके बाद वो सोचेंगे की फिर ब्यास दरों में क्या करना चाहिए तो पॉस ले सकते हैं हो सकता है पॉस ले लेकिन ये जो दरों में बढ़त का दौर है वो बहुत जल्द खत्म होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है ये व्यू दुनिया भर के सेंट्रिल बैंकों का बन कि बात करें तो इसी रेंज के आसपास ही सुना दिखेगा लॉंग टर्म निवेशक क्या करें इस वर्ट सुने में देखे पुझा मार्केट कोई भी तरह का मार्केट हो चाहिए विलियंस हो या करन्सी हो एक्विटी हो उसको क्लारिटी जो है वो जादा पसंद आती है इस जो है वो तो अभी खिलाल आउट ओप्वेशन रहा है क्योंकि जिस तरह से इनके स्टेटमेंट नहीं है उनकी जो इस अब से प्टर स्पीच रही है पिछले दिनों में उसके लियास से कट की तो संभावना नहीं है लेकिन आगे चलके होके स्टेटमेंट जो और रहती है जैसे कि उनके उन्होंने बताया था मीटिंग में इछले अपते की डो और हाइक की पॉसिबिलिटी से पॉसिबिलिटी से हो या फोड़े और कम पेस से हो हाइक बढ़ाए लेकिन दो पेस दो हाइक जो है और बन सकती है जो करन डेटा है उसके अकॉर्डिक आगे चलते हु को आने वisti मिलेगा और को से की मिलेगा और लुवर जेसी कि घ्री से पीपर करेगा उनको उनको ना करने के रोज़ान के तरफ करें जैसे साँ इस एद्वरेस्ञ ऑठ लेकि जहां करें पर डास पर ढर आरिप स्पेसिफिकली ऑमकिस्टार मैं तensation अभी फिलाल जो है वो अंसर्टेनिटी जादा बनी हुई है कि जैसे जैसे डेटा आते जाएंगे वैसे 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 बिलते जाएगी बोल्ड के उपर आपको मेंटम देखना शुरूर मिलेगा इमीजेट पेसिस पे अभी फोड़ा साथ गोल्ड सिल्वर के उपर जरूर भावी है मार्केट लेकिन ब्रॉडली गोल्ड सिल्वर का ट्रेंड क्लियर रहना चाहिए आगे चलते वह पॉजिटिव का ट्रेंड आप अब लाग प्रिश्ट प्रेंड यह वह पर प्राइजिस मिलते तो एक्जिट कीजे जो भी रॉंग पूइशन है जो शॉट तर्म ट्रेंड से उनके लिए सिर्फ यह सला है 59,000 की नीचे जब तक ट्रेंड कर रहा है तब तक मेरे लिए शॉट तर्म में गोल्ड जो है लेविस आपको आने वाले गिरमें दिख सकते हैं ब्रॉडली मेरा ट्रेंड पॉजिटिव है शॉट टर्म में ट्रेंड जो है तो थोड़ा से नेगेटिव बना होगा जी ठीक है तो अभी कुछ क्लियर कट ट्रेंड समझ में नहीं आ रहा है 59,000 की नीचे जब तक बना हु को और जिस तरह के ग्लोबल डिवलप्मेंट हो रहे हैं उस पर भी रज़ा रखने की जरूरत है और आप दोनों का ही बहुत धनेवाद जया दिन तो से तो हमारा संपर ठूट गया है लेकिन अविदेश जी भावी जी आप दोनों का ही बहुत धनेवाद समय देने के लिए और तब आम स्टॉक्स पर अपनी रणीती सुझाने के लिए बाफ कीजिए का कमोडिटीज पर अपनी रणीती सुझाने के लिए एक छोड़े से ब्रेक के लिए हम याप पर रुखेंगे और आप बढ़े रहेंगे एटी नाउस वदेश के साथ नमस्कार